वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free TELEGRAM चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, तो हिंदी की दूसरी टेस्ट सीरीज में आप सभी का स्वागत है। एक टेस्ट सीरीज मैं करा चुका हूँ, अगर वो नहीं देखा है आप उसको ज़रूर देखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे ये, दस टेस्ट मैं लेके आया हूँ, छः सौ क्वेश्चन होंगे जिनमें से काफ़ी आपको मिलने की संभावना है, ठीक है। और आप इसको अटेम्प्ट भी करिए, अपनी हिंदी की तैयारी कैसी है उसको भी चेक करिए। और साथ ही में ये तो ऑनलाइन है, ऑफलाइन टेस्ट सीरीज भी study for civil services की जनवरी से स्टार्ट हो रही है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, और दोस्तों एक बात और, जितने भी मैं आंसर ये बता रहा हूँ ये ऑफिशियल आंसर की के हिसाब से। कल एक दो क्वेश्चन में डिस्प्यूट भी रह गया था, एक गलती से मेरे से ऑप्शन गलत टिक हो गया था, उसके लिए क्षमा चाहूँगा। बाकी जितने होते हैं ये सब ऑफिशियल आंसर की से मैच होते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन डिस्प्यूटेड भी आ जाते हैं, ठीक है। जैसे आज भी एक क्वेश्चन डिस्प्यूटेड है, अभी आगे आएगा वो डिस्कस करेंगे। चलिए फिलहाल क्वेश्चन पहला ट्राई करिए, एक के शब्द का विलोम क्या होता है, ठीक। हालांकि आपको मैं दस सेकंड, कल कुछ बच्चे कह रहे थे दस सेकंड दीजिए, चलिए लीजिए। तो दोस्तों कर लिया होगा अब तक तो आपने। तो एक के शब्द का विलोम होता है अनैक्य, क्या होता है? अनैक्य, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा। ऐसे ही असीम का विलोम शब्द क्या है? सो दोस्तों असीम का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? कर लिया होगा आपने, ससीम होता है, ठीक है, बी हो जाएगा। दो नंबर आपके पक्के हो गए, बहुत आसान था ये, सबसे आसान विलोमी शब्द है। निरग का विलोम शब्द, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पांच स्टार बनाइए इसको। निरग का विलोम शब्द बताइए आप। सो दोस्तों निरख का विलोम शब्द अघी होता है, ठीक है, क्योंकि निरख का मतलब होता है जो पाप करता है, अघी मतलब जो पापी नहीं होता है, ठीक है। चलिए आठवां ट्राई करिए, गणतंत्र का विलोम शब्द क्या होता है? काफी आसान है ये, कर लिया होगा दोस्तों। तो गणतंत्र जहां पे क्या होता है, जनता मतलब रिपब्लिक की चुना हुआ शासक होगा, चुना हुआ है ना, राजा फिर उसका बेटा, ये सब नहीं, वो उसका उल्टा हो गया राजतंत्र, जैसे हमारे पास ब्रिटिश के टाइम पे था। तो दोस्तों क्वेश्चन तीन ट्राई करिए, कह रहे हैं कौन सा विलोम युग्म इसमें से सही नहीं है, ठीक है। वंध्या का संतानवती, परुष का कोमल, निक का सिख, पवित्रता का पदारू। दो, दोस्तों इसको एक मत समझिए क्वेश्चन, अब ये चार विलोम है, ऐसे आपको लर्न करना है कि ये नहीं जो सही है वही लर्न कर लिए, ये जो ऊपर से सही है वो भी आ सकते हैं, ठीक है। तो ये सब लर्न करने हैं आपको, ठीक है। बताइए।
सो दोस्तों वंध्या का संतानवती बिल्कुल सही है, परुष का कोमल भी सही है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नख का शिख भी सही है, पतिव्रता का पदारूण गलत है, पतिव्रता को उल्टा बोलते हैं शायद, है ना, तो ये याद रखिएगा पतिव्रता, ठीक है, उल्टा हो जाएगा, ये डी गलत है। क्वेश्चन चार ट्राई करिए दोस्तों, इनमें से कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है? ये यार बड़ा डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है, ये मैंने बहुत जगह से मतलब वो करा है, बहुत उल्टे इसके जवाब आ रहे हैं, आप ट्राई करो इसको। सापेक्ष का निरपेक्ष, आपत्ति का विपत्ति, ईमानदार का बेईमान, कृतज्ञ का कृतज्ञ, इसको आप लोग ट्राई करिए। सो दोस्तों इसका जो है विपत्ति आपत्ति ये गलत है, क्योंकि विपत्ति का होता है संपत्ति, ठीक है, तो ये गलत है। और कई जगह यार आपत्ति का भी संपत्ति है, तो ये बड़ा डिस्प्यूटेड है, इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट ट्राई करते हैं। तो नौ ट्राई करिए। अनुग्रह शब्द का विलोम बताइए, दुराग्रह, ग्रहित, आग्रह या विग्रह। आसान है दोस्तों, तो अब तक मुझे लगता है आपने कर लिया होगा। तो दोस्तों अनुग्रह का विग्रह होता है, कि क्या होता है? विग्रह होता है। <clears throat> ऐसे ही क्वेश्चन दस, हास्य शब्द का विलोम क्या है? ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, ट्राई करिए इसको। टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री, टिक टिक फोर, टिक टिक फाइव, हो गया होगा अब तक तो दोस्तों। तो हास्य का दोस्तों होता है लॉस, इसका मतलब हो गया प्रॉफिट, मतलब वृद्धि, ठीक है, तो इसका बी हो जाएगा। चलिए मेरे प्यारे छात्रों क्वेश्चन पांच ट्राई करिए जरा। रक्षक का विलोम शब्द बताइए। तो दोस्तों रक्षक का विलोम शब्द भक्षक, विनाश, घटक या एक और तीन, मतलब भक्षक और घटक दोनों। जरा बताइए इसका आंसर, सोचिए, दिमाग पे जोर डालिए, कोई लाइफलाइन नहीं है आपके पास। जी हाँ दोस्तों, तो इसका ऑप्शन है डी, रक्षक का भक्षक भी होता है और घटक भी होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। चलिए क्वेश्चन छः हम लोग शुरू करते हैं। आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सरल शब्द का विलोम नहीं है, ध्यान रखिए, नहीं कौन सा है, सरल का विलोम नहीं है, ठीक। वक्र, कुटिल, विरल या कठिन, बताइए दोस्तों, पांच करोड़ का सवाल। सो मेरे प्यारे छात्रों, सरल शब्द का विलोम विरल नहीं है, तो विरल किसका विलोम है, क्या बता सकते हो? सो मेरे प्यारे छात्रों, विरल का सोच लिया होगा अब तक आपने, सघन होता है विरल का, क्या होता है? सघन। तो सरल का याद रखना वक्र, कुटिल, कठिन, और विरल का सघन होता है, ठीक है। चलिए दसवां ट्राई करते हैं। वर्तनी शुद्धि शुरू हो गया है। वर्त विलोम में चेक करो आप दस में कितने नंबर लाए हो, ठीक है। विलोम का फिर देखो, देखो ऐसे कर लो, देखो आप विलोम में दस में कितने कर पा रहे हो, अशुद्धि शोधन में कितने पर कर पा रहे हो, अनेक शब्दों के लिए एक में कितने, ऐसे ही विशेषण विशेष पर्यायवाची, ठीक। जिसमें आपको लग रहा है आप दस में से नौ दस ट्राई कर ले रहे हो, ठीक है, उसको हटाओ, चलो ठीक। जिसमें आपके चार ही पांच हो पा रहे हैं उसको रटो ज्यादा, ठीक है। और वो I guess होता है मोस्टली विशेषण विशेष और आपका पर्यायवाची, इन्हीं दोनों में मौत आती है सबसे ज्यादा भाई, ठीक है, तो इन पे ज्यादा ध्यान दो। चलिए क्वेश्चन ग्यारह, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अब दोस्तों इसकी मैं एक ट्रिक बताऊंगा आपको, पहले आप ये ट्राई करो। अनुग्रहित, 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 ये सभी सेम है, मतलब सलमान भाई और सलमान की जो टिकटॉक पे कॉपियां चलती हैं सब वही है, उनमें से असली पहचानना है आपको, पहचानिए। तो दोस्तों कर लिया होगा आपने। तो दोस्तों इसका अनुग्रहित मतलब बी हो जाएगा। ये जो ग्रह है ये हमेशा ये वाला लगता है, ठीक है, श्रृंगार में जो लगता है, ऐसे ही श्रृंगार ये बहुत फंसाता है दोस्तों, तो इसको ध्यान रखना, कभी ग्रह वैसा वाला हलंत वाला नहीं होगा, ठीक है, तो बी हो जाएगा इसका। चलिए बारहवां ट्राई करिए, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध क्या है इसमें बताना है कि कौन सा गलत लिखा हुआ है। चलिए, यानी, यानी, सूची, शुष्क, ठीक है, बताइए भैया। Tick tick one, tick tick two, tick tick three, tick tick four, tick tick five, बस ठीक है इतना। सो दोस्तों पहला यानी को यानी नहीं लिखते हैं, यानी, यानी कि है ना, यानी ऑप्शन ए इसका गलत लिखा हुआ है। तो दोस्तों आप देखिए आपका सही हो पाया या ये नहीं। चलिए दोस्तों क्वेश्चन तेरह ट्राई करिए, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, इनमें से क्या शुद्ध लिखा हुआ है? अंताक्षरी, अंताक्षरी या अंत्याक्षरी या अंताक्षरी। तो क्या बोलते हो आप लोग? चलो आओ अंताक्षरी खेलते हैं, क्या बोलते हैं? अंताक्षरी बोलते हो ना, जैसे लोग आई स्पाइस बचपन में बोलते थे यार, वो मुझे जवानी में पता चला यार वो आई स्पाइस नहीं होता है, आई स्पाई होता है। <laughs> तो ऐसे ही यार हम लोग बोलते हैं ना चलो अंताक्षरी खेलते हैं, है ना, तो अंताक्षरी नहीं होता है, आप बताओ ऑप्शन सी होगा इसका, अंत्याक्षरी होता है, ठीक है। पर हम लोग बोलते हैं यही है, आओ यार अंताक्षरी खेलते हैं, ये नहीं बोलते आओ मेरे भाई अंत्याक्षरी खेलते हैं, ठीक है। चलो क्वेश्चन चौदह देखते हैं, निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द का चयन कीजिए। शुद्ध कौन सा है भैया, कौन सा सही लिखा है? उपरोक्त, उपरियुक्त, उपरयुक्त या उपरयुक्त। ये तो बहुत आसान है, ट्राई करो, हो जाएगा ये। दोस्तों पेपर में भी लिखा होता है कई बार उपरयुक्त में से कौन सा सही नहीं है। एक बार तो पिछली बार एग्जाम में आया था, मैंने यहीं से देख लिया था, ऊपर लिखा था <laughs> ऐसे एक दंड आया था और वो पेपर में लिखा होता कि गलत करने पे आपको ये दंड मिलेगा, मतलब वह एक तिहाई नंबर का दंड की दिया जाएगा, और वही दंड अशुद्धि शोधन में आया था, मैंने वो वहीं से देख के कर लिया था। तो कई बार ये मिल जाता है। सो दोस्तों इसका डी हो जाएगा सही, ठीक है, उपरयुक्त होगा इसका सही आंसर। दोस्तों दोस्तों एग्ज़ाम निकालना, पद पे पहुंचना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। बाकी सब चीज़ें बाद में, आपको कितना नॉलेज है, कितना ज्ञान है, कोई नहीं पूछता आके। सब ये देखते हैं यार वो देखो समीक्षा अधिकारी है, वो देखो एस डी एम, ये थोड़ी पूछेगी यार अब ये बताओ औरंगजेब ने कब शासन किया, ये फिर कोई नहीं पूछता। आपको अभी एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी करके ज्ञानी बाबा मत बनो, जितना एग्जाम में आना है पकड़ के उसको टैकल करके बस उसको पहले पकड़ो, ठीक है। ज़्यादा फिर चिकिर चिकिर करने से कोई फ़ायदा नहीं है। चलो आओ, खैर उन्नीस ट्राई करते हैं। इनमें से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? गौतम ऋषि की पत्नी का नाम अहल्या था, ले भैया। इस कार्य में बहुत विलंब हो गया। रसगुल्ला बहुत स्वादिष्ट है। एक गुलाब की माला खरीद लेना। बताओ भैया कौन सा शुद्ध है? आसान है ये। टिक टिक थ्री, टिक टिक फोर, टिक टिक फाइव, इसमें ज़्यादा समय दे दे रहा हूँ, चलो थोड़ा पढ़ लो आराम से, ठीक है। तो बताऊँ इसको, चलो। सो दोस्तों इसका डी ऑप्शन गलत है। एक गुलाब की माला थोड़ी होता है, एक गुलाब की मतलब एक गुलाब जो आप अपनी गर्लफ्रेंड को देते हो, क्या उसकी माला बन सकती है? वो बोला जाएगा गुलाब की एक माला दे दो, है ना, कि भाई गुलाब बहुत सारे लगे उसकी एक माला दे दो, ठीक है। तो डी इसका गलत है। क्वेश्चन बीस दोस्तों ट्राई करिए, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अब ये भी आपको थोड़ा सा टफ लग सकता है क्योंकि दो तीन ऑप्शन इसमें फंसाने वाले हैं, ठीक है। पढ़िए, सांसारिक समस्याओं में सभी फंसे हैं, पहला। दूसरा, निरपराधी निरपराधी व्यक्ति को दंड क्यों मिला? हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। अत्याधिक दुख सहा नहीं जाता, ठीक। ट्राई करिए इसको, आई होप लिख लिया होगा, मतलब कर लिया होगा आपने। चलिए सो दोस्तों इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्योंकि सांसारिक बिल्कुल सही है और सभी समस्याओं में फंसे हैं, क्योंकि निरपराधी व्यक्ति को दंड क्यों मिला? इसमें दो दोस्तों निरपराधी नहीं होता, निरपराध व्यक्ति को दंड क्यों मिला? और सी में लिपि गलत लिखा हुआ है, लिपि को ऐसे लिखा जाता है, इस तरफ होनी चाहिए, बड़ी छोटी की मात्रा लिपि होता है, ठीक है, लिपि नहीं होता है। अत्यधिक दुख ये गलत है, अत्यधिक की जगह क्या होना चाहिए? अत्यधिक दुख, ठीक है। यहाँ भी वर्तनी की गलती, अत्याधिक नहीं होता है, अत्यधिक होता है। तो छोटी-छोटी गलतियां आई है, कई बार पकड़ में नहीं आती हैं और एग्जाम के प्रेशर में हमसे गलती हो जाती है। इसीलिए एग्जाम में गलती ना हो तो हमें क्या चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हम मॉक टेस्ट लगाएं और अपनी गलतियों को सुधार लें। ऑफलाइन हो ऑनलाइन हो, दोनों का अलग इम्पैक्ट पड़ेगा। चलिए सो दोस्तों क्वेश्चन पंद्रह ट्राई करिए। कह रहे हैं निम्नलिखित में एक वर्तनी अशुद्ध है, ठीक है। शुश्रूषा, सुश्रूषा, वेशभूषा या मनीषा, बताइए कौन सा अशुद्ध है, समय लीजिए।
सो दोस्तों कर लिया होगा आपने। सो दोस्तों बी जो है वो गलत लिखा हुआ है, बाकी पहला वाले की ही तरह शुश्रूषा होता है, बड़ा सा ये वाला वर्ड नहीं लगता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको, तो ये गलत है। सोलह ट्राई करिए, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, बहुत आसान है दोस्तों, आप सभी इनमें से अशुद्ध पहचान लेंगे आराम से। हम सबकी स्थितियां एक जैसी हैं। लड़की को बहुत दर्द हो रही थी, पेड़ पर बंदर बैठा है, गौतम बुद्ध ने पाली भाषा में उपदेश दिए थे, ठीक, बताइए। I hope दोस्तों कर लिया होगा आपने। तो दोस्तों लड़की को बहुत दर्द हो रही थी नहीं होता है, ये कौन सा है, लड़की को बहुत दर्द हो रहा था, ठीक है, क्योंकि दर्द मेल है यहाँ पे, ठीक है, मतलब वो पुल्लिंग है, तो याद रखिएगा इसको। चलिए इक्कीस ट्राई करिए। सीमा का अनुचित उल्लंघन के लिए एक शब्द बताइए। <clears throat> सॉरी दोस्तों, अब शुरू हो गया अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो सीमा का अनुचित उल्लंघन को क्या बोलते हैं? अतिक्रमण, अतिवृष्टि, अधर्म या अधिनियम, बताइए दोस्तों। तो दोस्तों सीमा के अनुचित उल्लंघन के लिए अतिक्रमण शब्द का यूज होता है। चलिए बाईस ट्राई करते हैं। सो कह रहे हैं अन्योदर शब्द के लिए एक वाक्यांश क्या होगा? अन्योदर आसान है दोस्तों, जो धन को व्यर्थ में खर्च करता हो, दूध पिलाने वाली धाय, मतलब गाय होना चाहिए यार यहाँ मुझे लगता है दूध पिलाने वाली धाय क्या होता है, प्रेम उत्पन्न करने वाला, एक से अधिक माताओं से उत्पन्न हुए भाई, बताइए दोस्तों। सो मेरे प्यारे छात्रों आपने कर लिया होगा ऐसा मुझे प्रतीत हो रहा है। चलिए अन्योदर का मतलब ही होता है अन्योदर, जो दूसरे के दर से मतलब दूसरे के गर्भ से जन्म लेते हैं, ठीक है, तो मतलब एक से अधिक माताओं से उत्पन्न हुए भाई को बोलते हैं अन्योदर, ठीक है, जिनकी माताएं सारी बहुत सारी हों, मतलब दूसरे दूसरे माता और पाता पिता एक हो, माता कई हो सबकी, तो वो होता है, ठीक है, तो डी हो जाएगा इसका। आपके कितने सही हुए देखते रहिए दोस्तों। सत्रह ट्राई करिए। कह रहा है शुद्ध वाक्य बताइए, इसमें से क्या शुद्ध है। आप मुझ पर मेहरबानी करें, मैं हथाली हथेली के ऊपर पैसे रखकर बैठा था, उत्तर से लगाकर दक्षिण तक, जिसका उधार लिया है उसे चुकाना है। बताइए दोस्तों। सो मेरे प्यारे छात्रों आपने ट्राई कर लिया होगा मुझे लगता है।
सो दोस्तों, इसका शुद्ध वाक्य है, आप मुझ पर मेहरबानी करें। ये बिल्कुल सही है। मैं हथेली के ऊपर पैसे रखकर बैठा था, उत्तर से लगाकर दक्षिण तक, जिसका उधार लिया है उसे चुकाना है। क्या बता सकते हो इनमें एक गलती क्या है? बहुत छोटी छोटी गलती है। देखो, हिंदी पढ़िए, बता सकते हो तो बताइए कमेंट में, इसका आंसर मैं आपको एंड में दे दूंगा या कमेंट में जैसा आप बताइएगा। चलिए अठारह ट्राई करते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चुनाव करिए। फिर से <clears throat> देखो, अशुद्ध और शुद्ध में बहुत छोटी सी मिस्टेक होती है दोस्तों, ठीक है। जैसे कहते हैं ना, चिंता और चिता में बिंदी मात्र का फर्क है। चलिए ट्राई करिए इसको, ठीक है। शुद्ध वाक्य का चुनाव करना है। विंध्याचल का सौंदर्य दर्शनीय है, चोर दौड़ गया, यहाँ शुद्ध गाय का दूध मिला मिल है, हमारे समाज के बीच अनेक अच्छाइयों के साथ कुरीतियां भी प्रचलित हैं, ठीक है। बताइए इसको दोस्तों। सो दोस्तों, इसका सही है विंध्याचल का सौंदर्य दर्शनीय है, ठीक है। बाकी चोर दौड़ गया, दौड़ता चोर थोड़ी है, पुलिस दौड़ती है, चोर भागता है, ठीक है, पॉजिटिव वर्ड है। बाकी तो आपको पता ही चल रहा है गलत है। चलिए तेईस देखिए। तो दोस्तों तेईस कह रहे हैं जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो उसे क्या कहते हैं? सो बताइए, कन्या पुत्र, कानीन, अवैध पुत्र या कुमारी सूत, क्या कहते हैं जिसका गर्भ कन्या के जन्म से होता हो?
तो दोस्तों ट्राई।
तो उसको दोस्तों कहते हैं कानीन। क्या कहते हैं? जिसका कन्या के गर्भ से जन्म होता है उसको कानीन कहते हैं, ठीक है। चलिए चौबीस ट्राई करिए। जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसको क्या कहते हैं? मतलब उसके लिए एक शब्द बताइए। अप्रमेय, अप्रमाणित, सप्रमाणिक या अनुप्रमेय, ठीक है। बहुत आसान है ये। तो दोस्तों अब तक कर लिया होगा मुझे लगता है आपने। तो इसको कहते हैं अप्रमेय। क्या कहते हैं? अप्रमेय, ठीक है। निम्नलिखित में से स्वयं सेवक शब्द के लिए प्रयुक्त होने वाला वाक्य क्या है? ठीक है, सबकी सेवा करने वाला, अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला, या स्वयं की सेवा करने वाला, या बिना वेतन के काम करने वाला सेवक। बताइए क्या होगा इसका? सो मेरे प्यारे छात्रों, इसका उत्तर बहुत आसान है। स्वयं सेवक, जो अपनी इच्छा से ही दूसरों की सेवा करता है उसको स्वयं सेवक कहते हैं, ठीक है, बी होगा। चलिए छब्बीस ट्राई करिए। जो कठिनाई से मिलता है उसके लिए क्या एक शब्द यूज होगा? अनुपलब्ध, दुर्लभ, अलभ्य या अप्राप्य, बताइए।
सो दोस्तों, कठिनाई से मिलने वाले के लिए जो शब्द यूज होता है उसको क्या कहते हैं? दुर्लभ। बड़ी दुर्लभ वस्तु है यार ये, मतलब बड़ी कठिनाई से मिली है, ठीक है। चलिए आइए तत्सम तद्भव ट्राई करते हैं। इकतीस, इनमें से कौन सा एक तत्सम है? भैंस, बारह, सच और पद, बताइए। सो मेरे प्यारे छात्रों, पद जो है ये एक तत्सम शब्द है, क्योंकि पद का तद्भव पैर होता है, ठीक है। बाकी संस्कृत में मतलब तत्सम में इसको पद बोलते हैं, ठीक है, पद चिन्ह, तो ध्यान रखिएगा इसको। बाकी तीनों कैसे हैं आपके? तद्भव शब्द हैं। निम्न शब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? ठीक है, पहचानना है। मृतिका, विकार, कपाट या कपूर, मतलब बताना इनमें से तद्भव कौन सा है, ठीक है, बताइए। तो दोस्तों कर लिया हुआ आपने अब तक। तो दोस्तों कपूर जो है ये तद्भव है, क्योंकि इसका तत्सम कर्पूर होता है, ठीक। कर्पूर गौरम करुणावतारम सुना होगा आपने, ठीक। तो कपूर तत्सम नहीं तद्भव है, कर्पूर तत्सम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों सत्ताईस कह रहा है बहुत सी भाषाओं को जानने वाले के लिए क्या होता है, मतलब एक शब्द बताइए जो बहुत सी भाषा जानता है। बहुभाषीय, बहुभाषा भाषी, बहुभाषाविद या दुभाषिया, ठीक है, बताइए इसको। सो दोस्तों जो बहुत सारी भाषाएं जानता है उसको बोलते हैं बहुभाषाविद, ठीक है, यानी सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए अट्ठाईस ट्राई करिए। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों, बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोस्तों, बहुत बार आया है। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए उसको क्या बोलते हैं? प्रपर्ण, अपर्णा, पत्रहीन या अपत, बहुत महत्वपूर्ण है ये। सो दोस्तों जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों उसको अर्पण भी कहते हैं, अर्पणा नहीं, अर्पण और अपत दोनों ही सही है, अर्पण या अपत। चलिए तैंतीस ट्राई करिए। तत्सम तद्भव शब्दों के युग्म में कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है, मतलब कौन सा सही नहीं है? क्षीर का खीर, दही का दही, दुग्ध का दूध, घृत का घी, बताइए। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। सो जी हाँ दोस्तों सही कह रहे हो आप, दही का दही नहीं होता, दही का दधी होता है, ठीक है, दही का दधी होता है। सो दोस्तों देवर का तत्सम शब्द बताना है, ये भी काफी आसान है। देवर का देववर, द्विवर, दुर्वर या द्वितीयवर, बताइए।
सो जी हाँ मेरे प्यारे छात्रों, देवर का तत्सम आप सही कह रहे हैं, द्विवर होता है। क्या होता है? द्विवर, ऑप्शन बी हो जाएगा। तो देखिए चौंतीस में अभी तक आपके कितने सही हुए हैं। सो दोस्तों उनतीस कह रहा है जिसका मन व ध्यान दूसरी तरफ हो उसके लिए एक शब्द कौन सा यूज होता है, बताइए। मनन, बेध्यान, अन्यमनस्क या मनवा। बताइए, बहुत सिंपल है, जिसका ध्यान दूसरी तरफ हो। सो जी हाँ छात्रों, सही कह रहे हो आप, जिसका ध्यान दूसरी तरफ हो उसको अन्य मनस्क बोलते हैं। क्या कहते हैं? अन्य मनस्क, जिसका ध्यान कहीं और रहता है, पढ़ाई की जगह कहो कहीं और पहुंच गया हो, ठीक है। ऐसे ही तीस, अतिकता शब्द के लिए सही वाक्य क्या है? ठीक, अतिकता को क्या कहते हैं? किसी बात पर व्यर्थ का ज्ञान पेलना, मतलब प्रलाप करना, किसी बात को अत्यधिक बढ़ाकर कहना, नाटक में बड़ी बहन, या धर्मशास्त्र के विरुद्ध कार्य। ठीक, बताइए। सो दोस्तों अतिका का मतलब होता है नाटक में जो बड़ी बहन का रोल करती है उसे अतिका कहते हैं। क्या कहते हैं? अतिका, ठीक है, याद रखिएगा। तो सी हो जाएगा इसका, इंपॉर्टेंट है ये भी काफी। पैंतीस ट्राई करिए, निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर या सूरज। बहुत आसान है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा आसान है, तो बिल्कुल सही पकड़े हैं आपने, सही पकड़े हैं। सूरज बिल्कुल तद्भव है, बाकी ये सूर्य, दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, ये सब आपका क्या है? तत्सम है। दोस्तों छत्तीस भी बहुत ज़्यादा लड्डू क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बताना है तद्भव कौन सा है? वानर, बंदर, पवन या पर्यक। बहुत सिंपल है दोस्तों। सो दोस्तों जी हाँ बिल्कुल, बंदर जो है ये तद्भव है, बाकी वानर, पवन, पर्यक ये सारे तत्सम शब्द हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो दोस्तों सैंतीस ट्राई करिए, कह रहे हैं केले का तत्सम शब्द क्या होगा? ठीक, तो केला, कदरलिक, कदली, केलक या कदलिक। आसान है दोस्तों। सो दोस्तों केले का तत्सम होता है कदली। क्या होता है? कदली, यानी बी सही है बिल्कुल। अड़तीस ट्राई करिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? ठीक है, आग, आंख, गजानन या पीठ। ठीक है, बहुत आसान है दोस्तों ये भी। जी हाँ, तद्भव नहीं है मतलब कौन सा इनमें से तत्सम है? तो देखो आग ये आपका तद्भव है, आंख भी आपका तद्भव है क्योंकि इसका अच्छी होता है, आग का अग्नि होता है। गजानन ये आपका दोस्तों तत्सम शब्द है, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट भी है, आसान भी था काफी। चलिए उनतालीस ट्राई कर लीजिए, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? अटारी, अखिल, अहरी या आंख, ठीक है, ये भी बहुत सिंपल है। अटारी, अखिल, अहरी या आंख, कौन सा तत्सम है? सो दोस्तों इसमें से अगर देखा जाए तो तत्सम शब्द इसका अखिल है। क्या है? अखिल। सो दोस्तों अटारी का अगर पूछ ले तो बता भी सकते हो आप, अटारी का क्या होता है तत्सम? अटालिका। अहिर का क्या होता है? आभीर। आखा का तत्सम क्या होता है? मतलब अहिर तो तत्सम है, अब इसका तद्भव क्या होगा? आखा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आखा। और अश्रु का आंसू हो जाता है, ठीक है, सिंपल था ये। तो दोस्तों तैतालीस कह रहे हैं इनमें से कौन सा एक विशेष शब्द है? तो कई लोगों का कमेंट आया था विशेषण विशेष बता देने को, चलो एक बार मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, एक बार समझ लो। जैसे देखो दोस्तों, मैं बोलूँ कि तमन्ना भाटिया बहुत सुंदर है, हालांकि है भी वो, तो कौन सुंदर है? तमन्ना भाटिया। तो वो विशेष है कि वो ही सुंदर है और कोई नहीं है, ठीक है। और विशेषण क्या हुआ कि वो क्या है? सुंदर है। अगर मैं बोलूँ भाई कि let's say Modi ji बहुत पावरफुल हैं, ठीक, तो कौन पावरफुल है? मोदी जी। तो मोदी जी विशेष हैं, वो एक विशेष व्यक्ति, और पावरफुल क्या हो गया? विशेषण हो गया, ठीक है, ऐसे, ठीक है। बाकी यार इसको ब्रीफ में हिंदी जब पढ़ाएंगे तो कर लेंगे इसको, अभी टेस्ट पे चलो देखते हैं। इनमें से कौन सा एक विशेष शब्द है? विशेष समझ गए ना, वो बताना है। रामलला, सीताराम, बुद्धिमत स्त्री या रमापति, सोचिए इसको। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में भी थोड़ा डिस्प्यूट है, कहीं कहीं सीताराम दिया है, ऑफिशियल की में बुद्धिमत स्त्री दिया था, ठीक है। हालांकि study for civil services आपको सीताराम कह रहा है, कारण कि देखिए जैसे बोले ना सीताराम को जंगलों में बहुत कष्ट सहना पड़ा, ठीक है, तो सीताराम विशेष हुए और कष्ट जंगलों में सहना पर विशेषण हो गया है ना, इस हिसाब से। तो वैसे ही इसमें थोड़ा डिस्प्यूट है, आप इसको ज़रा थोड़ा देख लेना। चलो चौवालीस देखते हैं, शरीखा शब्द में कौन सा विशेषण है? तो ये तो आसान है, क्रमवाचक, समुदायवाचक, परिणामवाचक या गुणवाचक, ठीक है। तो दोस्तों बताइए सरीखे का मतलब अगर आपको पता है तो आराम से बता लोगे। तो दोस्तों सरीखे का मतलब बहुत सामान्य होता है, सदृश होता है, है ना, मतलब एक गुण होता है शरीखा, ठीक है, जैसे गोरा काला ये सब, ऐसे ही सरीखा भी एक गुण है, ठीक है, तो याद रखिएगा इसको, इसका गुणवाचक हो जाएगा। दोस्तों उनतालीस, निम्न में से तत्सम शब्द कौन सा है? ये अभी हम लोग ने ऊपर कराई है। तो अटारी का अटालिका, अखिल का आखा, अहिर का अभीर, आंख का अच्छी, है ना, ये तो कर चुके हैं। चालीस देखते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है, ये बताना है। आकाश, मेघ, सियार या पवना, बताइए इसको, सोचिए।
सो दोस्तों इसका ऑप्शन सी बिल्कुल गलत है, क्योंकि सीआर का तत्सम जो है ये श्रृंगाल होता है। सीआर एक तद्भव है, श्रृंगाल होता है तत्सम, ठीक है। बाकी तीनों आकाश, मेघ, पवन ये सब तत्सम है, ठीक है। चलिए पैंतालीस देखते हैं, नीचे दिए गए शब्दों में से कौन सा एक शब्द विशेषण नहीं है, ठीक, मतलब विशेष है, विशेषण नहीं का मतलब विशेष हो गया। उत्कृष्ट, सज्जन, धृष्ट या तम, ठीक। जैसे बोले ना रमेश बड़े ही उत्कृष्ट है, रमेश बड़ा ही सज्जन है, रमेश बड़ा तम है या रमेश धृष्ट है। बहुत आसान है दोस्तों ये। तो दोस्तों बिल्कुल इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। तम जो है ये एक विशेष है, विशेषण नहीं है ना कि उत्कृष्ट है, सज्जन है, तो ये गलत है, ठीक है। जैसे बोल दूं मैं ना राम बहुत ही सज्जन व्यक्ति है, तो सज्जन तो विशेषण हो गया, राम विशेष हो गया, ठीक है। छियालीस क्वेश्चन देखते हैं, बड़ा शानदार क्वेश्चन है। बड़ा कारखाना, छोटा बेटा और नीला कबूतर में विशेष कौन कौन है, ठीक है, ये बताना। विशेष समझ गए ना, थोड़ा सोचिए फिर से उसको, विशेषण विशेष को एक जगह लिख लीजिए, लिंक करिए, यही इंपॉर्टेंट है और इसी में ही डाउट सबको आता है, ठीक है। सोचिए इसको कि भैया कारखाना कैसा है, बड़ा है, इसमें विशेष क्या है, विशेषण क्या है। बेटा कैसा है, छोटा है। कबूतर कैसा है, नीला है, ठीक। चलिए मैं ही बताता हूँ इसका आंसर सी हो जाएगा। क्यों पूछ रहा है विशेष ना ही बताया मैंने, बड़ा कारखाना तो बड़ा तो विशेषण हो गया भाई, विशेष क्या हो गया, कारखाना बड़ा है ना, कारखाने की क्वालिटी बता रहा है। बेटा छोटा है ना, तो इसलिए बेटा क्या हो जाएगा, ठीक है, नीला कबूतर है ना, इसलिए नीला हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, आसान है, कुछ ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। चले इकतालीस कह रहे हैं गुणवाचक विशेषण इनमें से कौन सा नहीं है, ठीक है, ये बताना है। दो गुना, बेईमान, मैला या गंदा। बहुत आसान है, मेरा भतीजा भी थर्ड क्लास में वो भी बता देगा, बहुत सिंपल है दोस्तों। जी हाँ बिल्कुल सही कहा आपने। देखो बेईमान एक गुण है, मैला एक गुण है कि मन में मैल है इसके, गंदा आदमी है ये बहुत, ठीक है, तो तीनों ही गुण है। दो गुना जो दोस्तों है ये एक आवृत्ति बताता है ना, एक गुना दो गुना, तो ये आवृत्तिवाचक हो जाएगा। ऐसे मानव शब्द का विशेषण क्या होगा दोस्तों ये बताइए। मानव शब्द मानवीकरण, मानवीय, मनुष्य या मानवता, सोचिए इसको दोस्तों, कर लिया होगा I guess आपने।
तो दोस्तों मानव शब्द का जो विशेषण होता है वो मानवीय होता है, क्योंकि मानव मानवीय व्यवहार करता है, मानव मनुष्य, ये तो उसकी मीनिंग हो गई ना, क्षमा चाहूँगा गलती हो गई थी आपसे, मुझसे मतलब थोड़ी सॉरी। तो मानव मानवीय होता है।
नेक्स्ट ट्राई करिए सैतालीस, यह गाय अधिक दूध देती है, उक्त वाक्य में अधिक विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है। सिंपल है दोस्तों, ठीक है, ट्राई कर लिया होगा आपने। सो दोस्तों अधिक क्या दे रही है, दूध दे रही है ना, तो ये दूध की विशेषता बताई जा रही है ना कि अगर ये बोलती कि यह गाय बहुत ही गाढ़ा दूध देती है तो गाढ़ा उसकी विशेषता हो जाती है ना, दूध की विशेषता है। ये गाय पतला दूध देती है तो वो दूध की विशेषता पतली हो गई, ठीक है, तो दूध की हो जाएगी, ठीक है। मोहन एक अच्छा विद्यार्थी है, इसमें विशेष क्या है दोस्तों? अगर ये पहचान लिया तो आपको समझ लो विशेषण विशेष आता होगा, सिंपल है बहुत ज्यादा। कौन एक अच्छा विद्यार्थी है? मोहन एक अच्छा विद्यार्थी है। इसमें सबसे पहले तो पहचानो विशेषण क्या है और विशेष्य क्या है, ठीक। तो दोस्तों मैं आशा कर रहा हूं कि आपने कर लिया होगा। तो दोस्तों अच्छा क्या है, एक गुणवाचक विशेषण है ना, यहाँ पे अच्छा एक विशेषण है और विद्यार्थी जो शब्द है ये एक विशेष्य है कि अच्छा विद्यार्थी, ठीक। तो अच्छा तो विशेषण हो गया और विद्यार्थी विशेष, कि अगर विद्यार्थी ही नहीं होता तो फिर अच्छा क्या होता, ठीक है, तो इसका सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं आशा करता हूँ ये कई लोगों का गलत भी हुआ होगा। तो दोस्तों उनचास बहुत आसान है, सेम अभी लास्ट वाले की तरह है। चतुर विद्यार्थी से प्रश्न पूछो में विशेषण क्या है, ठीक है। अभी देखो कह रहा था ना विद्यार्थी अच्छा था, अब इसमें चतुर विद्यार्थी से कह रहा प्रश्न पूछो, विशेषण क्या है, पूछो, विद्यार्थी, प्रश्न या चतुर, बताइए इसको। आई होप कर लिया होगा आपने। तो दोस्तों चतुर विद्यार्थी से प्रश्न पूछो में विशेषण चतुर है, क्यों? क्योंकि ये विद्यार्थी की विशेषता बता रहा है और जो जिसकी विशेषता बताता है वो विशेषण होता है। कैसा विद्यार्थी है? चतुर विद्यार्थी है, ठीक है, तो डी हो जाएगा। पचास कह रहा है दस क्विंटल धान खरीद लिया है, में विशेषण किस कोटि का है? परिमाणवाचक, निश्चित परिमाणवाचक, गुणवाचक या व्यक्तिवाचक विशेषण, बताइए दोस्तों इसको। I guess दोस्तों आपने कर लिया हो इसको। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आसान था नहीं तो देखिए दस क्विंटल फिक्स है ना, तो निश्चित परिमाणवाचक, और परिमाण है मतलब एक तौल माप है, ठीक है, तो निश्चित परिमाणवाचक हो जाएगा इसका। जीव का पर्याय क्या होगा? बहुत आसान है, वचन, रसना, ध्वनि या जीव, ठीक है, बताइए दोस्तों। जी हाँ मेरे प्यारे छात्र, जीव, रसना, रसज्ञा, रसिका है ना, तो रसना हो जाएगा जीव का। मेरे प्यारे वीर छात्रों छप्पन भी बहुत आसान है, जरा ट्राई करो। नीचे दिए गए शब्द समूह में भिन्न अर्थ देने वाला शब्द कौन सा है, मतलब कौन सा अलग है, ऑड है। अनल, पवन, समीर या मारुत।
जी हाँ दोस्तों, तो कर लिया होगा I guess आपने। एक बार और समय दे रहा हूँ, दो सेकेंड। अनल, पवन, समीर, मारुत। सो दोस्तों पवन, समीर, ये सब हवा के हैं, है ना पर्याय। अनल आग का होता है, तो एक गलत है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो दोस्तों इक्यावन कह रहा है सरस्वती का पर्यायवाची कौन सा नहीं है इनमें से, ठीक है। भारती, वीणापाणि, महाश्वेता या पद्मा, बताइए दोस्तों। बहुत सिंपल है ये। सो दोस्तों कर लिया होगा मुझे लगता है अब तक आपने। तो जी हाँ, सरस्वती का पर्यायवाची पद्मा नहीं होता है, क्योंकि पद्मा हमारी लक्ष्मी माता का होता है, ठीक है, जिसकी हम सब कामना करते हैं लक्ष्मी ज़्यादा से ज़्यादा है, ठीक है। तो लक्ष्मी पद्मा का नहीं, मतलब लक्ष्मी का पर्यायवाची पद्मा है, पद्मा लक्ष्मी का पर्यायवाची, ठीक है, दोनों एक ही बात है। सरस्वती का बाकी तीन सही है। बावन ट्राई करिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्वर्ण का पर्यायवाची है, ठीक है। कलित, अवंतस, जातुरूप या तामसर, बताइए दोस्तों। सो ट्राई कर लिया होगा मुझे लगता है आपने। सो दोस्तों जातुरूप ये स्वर्ण का पर्यायवाची है। कनक, जातुरूप, कंचन, है ना, ये सब स्वर्ण के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। चलिए सत्तावन देखिए, निम्नलिखित में से छपाकर का पर्यायवाची शब्द बताइए, ठीक है। निशाकर, रजनीचर, दिवाकर, प्रभाकर, बताइए दोस्तों। I guess कर लिया होगा आपने। जी हाँ दोस्तों, तो छपाकर जो है निशाकर का है, और निशाकर छपाकर किसके हैं दोस्तों? चंद्रमा के ये पर्यायवाची हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए षटपद का पर्यायवाची शब्द कौन सा है ये बताइए, आसान है बहुत। तितली, मकड़ी, भ्रमर या शलभ, बताइए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो षटपद का पर्यायवाची होता है भ्रमर, मतलब भौरा, ठीक है, तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। सो दोस्तों तिरपन कह रहा है प्रत्युत्पन्नमति का अर्थ है, ठीक, प्रत्युत्पन्नमति मंद बुद्धि, तत्पर बुद्धि, सहनशील या उल्टी खोपड़ी का, ठीक है, बताइए दोस्तों। सो दोस्तों कर लिया होगा आपने। तो दोस्तों प्रत्युत्पन्नमति का अर्थ होता है तत्पर बुद्धि, ठीक है, क्या होता है? तत्पर बुद्धि, ठीक है। चलिए चौवन ट्राई करिए, इनमें से कौन सा एक पर्यायवाची युग्म सही नहीं है, ठीक है। पुरंदर का अमरपति, सरोवर का पुष्कर, जलधि का अंबुद या फणी का उरग, बताइए दोस्तों।
सो दोस्तों कर लिया होगा मुझे लगता है आपने। सो दोस्तों इसका सी बिल्कुल गलत मैच कर रहा है, क्योंकि जलधि तो समुद्र का होता है, अम्बुद बादल का होता है, ठीक है, आकाश और ये तो समुद्र की बात कर रहा है, ठीक है, तो ये सी गलत है, बाकी सारे सही मैच कर रहे हैं, ठीक है। चलिए उनसठ बहुत आसान है, दर्प का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है, ठीक है, घमंड, दंभ, तिरस्कार या अहंकार, ठीक है, जो कि आजकल लोगों में बहुत ज़्यादा है, ठीक है, कौन सा नहीं है बताइए दोस्तों। सो मेरे प्यारे छात्रों, जी हाँ बिल्कुल, तिरस्कार दर्प का नहीं है, क्योंकि घमंड, दंभ, अहंकार ये सब दर्प के पर्यायवाची शब्द हैं। लास्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत आसान और हमारे प्यारे महादेव का बारे में, शंकर शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, तो ये तो आप सभी को पता होना चाहिए हमारे महादेव के बारे में सब कुछ। ललाटच मतलब ललाटाक्ष है सॉरी, गंगाधर, त्रिलोचन या शशधर। सोचिए दोस्तों, सोचिए दोस्तों, I guess कर लिया होगा आपने। जी हाँ, तो दोस्तों शंकर शब्द का पर्यायवाची जो है ये आपका शशधर नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है शशधर? क्योंकि शशधर जो होता है ये चंद्रमा का पर्यायवाची होता है, बाकी ललाटाक्ष, गंगाधर और त्रिलोचन ये सब तो पता ही है आपको भाई, है ही, ठीक है। तो यहीं पे वीडियो को करता हूँ समाप्त। टेस्ट कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आठ टेस्ट और कराऊंगा दोस्तों आपको। नमस्कार।